जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उसके लिए एक जरूरी सुचना है अगर आपके उमर 18 साल से कम है तो फिर आप प्लिस इस वीडियो को ना देखे कि आपके उमर के लिए ये वीडियो सही नहीं है चलते हैं वीडियो की तरह आप इस वीडियो में देखने वाले हैं और आपके पास भी ऐसा कोई टैलेंट है तो फिर आप भी हो करने के बाद वाल्ल डेकाट हासिल कर सकते हो कि यहां पर कपड़े उतारने के भी एबाट मिलते हैं और भी बहुत सारी ऐसे ही अजीब वाल्ल डेकाट है जो आप इस वीडियो में जानने वाले हो अगर आप भी इन में से कुछ भी इन से ज्यादा कर सकते हो तो फिर अगली बार हो सकता है मैं आपका नाम ही ले लूट सो लेट स्टार्ट नाओ भारत की एक लेट की जिसका नाम है निलांसी पैटल उसने दुनिया की सबसे गिनिजार के कैटागरी में सबसे बड़े बाल रखने वाले वाल्ल डेकाट को हासिल किया और वह भी दो दो बार 2018 और 2019 में और इनकी बाल की लंबाई थी 190 सेंटीमीटर कोनयक नाम की फ्रजाती है जिनके फाजारों महिला एक साथ मिलके उनकी ट्रेडिशनल नायक कुण किया और वाल्ल रेकोड बना दुनिया का सबसे जादा महिला एक सा रेडिशनल डान्स करता हुँ एक व्थर्यक करने वाल्ल डेकोड बनाया on April 5 2019 नेक्स नमबर फोर एक जैपनिस रोप स्क्रीपर जिनका नाम है हिजी की इक्रुआमा उन्होंने 30 सेकंड में 24 स्किपिंग किया और उन्होंने एक वाल्ड रेकोर्ड बनाया आप बताओ कि आप कितना कर पाओगे नेक्स नमबर फाइब यह है दुनिया का सबसे लॉंगिस्ट और लार्जेस्ट सर्पेस एरिया अप स्रीडी पेंटिंग यह लंडन में स्थित है और यह 12,000 स्क्वाइर फीट तक फैला हुआ है और इसे पेंट किया है एक बीटिस आर्टिस जिसका नाम है जो हिल्स और उन् नेक्स नमबर 7 यह है दुनिया का सबसे थीनेस्ट कॉंडॉम इसकी ठीकनेस है 0.006.006 मिलीमीटर मतलब 0.001.401 इंच इस कॉंडूम को इन्मेंड किया है आवनी नाम के एक ब्रांड ने जो की चाहिने होंग कोंग में स्थित है नेक्स नमर 8 इनोंने दुनिया का सबसे ज अगली बार मैं आपकी नाम ले लो और यह तो मुझे नहीं पैता कि इनको 3,31,000 में कितना हो इनको काटा होगा नेक्स नमर 9 यूके के एक इलेक्ट्रिक डिजाइनर ने एक हुड़ा उठाने वाले जो बैक होता है वहां पर उन्होंने मोटर बाई का एक इंजिन लगाया और एक गेर बोक्स और बैटने के लिए सीड लगाया और उसमें उन्होंने टॉप स्पीड को हांसिल किया जो कि 69 क्लिमीटर पर हावर का था मतलब एक कच्रे के डिब्बे को इतना स्पीड से चलाना मतलब यह कोई छोटी मोटी बात नहीं है यह तो काफी अच्छा था इसका पार्ट टू भी आएगा तो यह तो आपने ख्याल रखिये तब तक मैं फिर मिलता हूँ आपके साथ टेक क्या एंड गुडबाई जैहिंद